गुद मॉर्निंग स्टोडेंस वेलकम बैक टू दो ऑनलाइन क्लासे सो बंडरलेंड पॉब्लिक स्कूल टूडेज एट अफ जुलाई 2020 और आज हम लोग हिंदी की बुक में पार्थ दो छोटी की मात्रा का अध्यन करेंगे student ये है आपका पार्थ दो E की मात्रा E means छोटी से आपकी इमली होता है E की मात्रा जो होती है वो हमारे left hand side से start होती है ये होता है आपका left side और इस तरफ से start होती है वो होता है आपका right side चोटी की मात्रा आपके left hand side से start होती है चोटी की मात्रा का उचारण जब हम लोग करते हैं तो बहुत ही कम समय के लिए इसका उचारण किया जाता है मतब इसको पढ़ने में आपको बहुत कम समय लगता है और जब हम बड़ी की मात्रा पढ़ते हैं तो उसे पढ़ने में हमें थोड़ा अधिक समय लगता है यह होता है छोटी और बड़ी E की मात्रा के बीच का difference Students, अपनी previous classes में आप मात्राइं सीख चुके हैं यहाँ पर आपको मात्राओं को revise करना है और बाकियों को और शब्दों को speed से पढ़ने की कोशिश करनी है ह में E की मात्रा होता है ही, र, न Students, आपको इस तरह से नहीं पढ़ना है आपको speed up पढ़ने की कोशिश करनी है हिरन अब यहाँ देखिए यह है आपकी छोटी की मात्रा ग के आगे लगी हुई है ब में मात्रा नहीं है, ब, गी, या, तो यह होगा आपका बगी, या, तकी, या, पहले आप मात्राओं को पहचानिए सर के आगे E की मात्रा सी, तार, सितार, की, ताब, किताब, चीडिया, चिडिया और इसी तरह से प्रेक्टिस करते हुए, फ्लुएंटली पढ़ने की कोशिश कीजिए उचे स्वर में पढ़िए खिल, कवी, किरन, खटिया, बारिश, मिल, रवी, हिरन, पहिया, किश्मिश पढ़िए और समझिए, यहां देखिए, यह आपके पस कुछ पंक्तियां दे रखी है इसमें छोटी के मात्रा लगी हुए और इन पंक्तियों में बच्चे आपके सामने यहां एक पिक्चर बना हुआ है इस पिक्चर में दो बच्चे हैं और एक चिडिया है, एक घौसला दिखाया गया है आपको इस कवीता की पंक्तियों के माध्यम से यह बच्चे कुछ कह रहे हैं यह क्या कह रहे हैं हम यहां सिखेंगे चिडिया चिडिया इधर आ, चिडिया चिडिया बगिया आ देखिए ये दोस बच्चे हैं जो एक बगीचे में एक गार्डन में खड़े हैं ये बच्चे क्या कह रहे हैं चिडिया चिडिया इधर आ ये इस चिडिया से कुछ कह रहे हैं कि चिडिया इधर आओ चिडिया चिडिया बगिया आ चिडिया कहा आओ बगिया में आओ चिडिया चिडिया तिनका ला चिडिया क्या लाओ तुम बच्चे चिडिया से क्या लाने के लिए कह रहे हैं तिनका लाने के लिए कह रहे हैं तिनका क्या होता है तिनका जिससे चिडिया अपना क्या बनाती है गोसला बनाती है वो होता है आपका तिनका तो बच्चे चडिया से क्या लाने के लिए कह रहे हैं? तिनका लाने के लिए कह रहे हैं तिनका तिनका मिलाकर घर बना चडिया का घर कौन सा होता है? उसका गोसला बच्चे चडिया से क्या बनाने के लिए बोल रहे हैं? तिनका तिनका मिलाकर घर बना बच्चे चिडिया से तिनको को मिलाकर घर बनाने के लिए बोल रहे हैं चिक चिक पिक पिक गाना गा बच्चे चिडिया से क्या कह रहे हैं? चिक चिक पिक पिक गाना गाओ धातिन धादिन नाच दिखा और बच्चे इस चिडिया से क्या कह रहे हैं, कौन सा नाच दिखाओ, धातिन धादिन नाच दिखाओ Students, I hope that you have understand this poem, आपको ये poem समझ में आई होगी, आपको continuous reading practice करनी है, इस तरह से reading practice करते रहिए, parents please बच्चों का dictation भी लेते रहिए, thank you